नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल में। और आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को Where Cause के बारे में बताऊंगा कि Where Cause हम लोग LINQ के अंदर यानी कि लिंक Language Integrated Query के अंदर कैसे इस्तेमाल में लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक कंसोल एप्लीकेशन बना लेते हैं, उसके बाद में हम लोग एक लिस्ट बनाएंगे और एम्प्लॉयज़ टाइप की लिस्ट बनाएंगे और हम लोग आप लोगों को बताएंगे कि Where Cause का जो इस्तेमाल है वो कैसे करना चाहिए। देखिए, Where Cause जो है वो एक्चुअली में क्या होता है, एक कलेक्शन में से फ़िल्टर करता है डाटा को। तो हम लोग Filtering ही पढ़ रहे हैं, तो हम लोग कह सकते हैं कि रिटर्न करता है वैल्यूज़ को from the collection based on a predicate function. ठीक है, तो एक प्रीडिकेट फंक्शन के बेस पर जो है वो रिटर्न करता है, कलेक्शन बेस्ड कलेक्शंस में से ही फिल्टर करता है और कलेक्शंस को ही रिटर्न भी कर सकता है एक प्रीडिकेट फंक्शन के बेस पर। तो आ, सबसे पहले हम लोग एक क्लास बना लेते हैं एम्प्लॉय, उसमें एम्प्लॉय आईडी जोड़ लेते हैं, एम्प्लॉय का नेम जोड़ लेते हैं और एम्प्लॉय की एज जोड़ लेते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि Where Cause का इस्तेमाल हम लोग क्या करते हैं, Filtering करने के लिए डाटा, यानी कि फ़िल्टर करने का मतलब है कि हम लोगों को सिर्फ एम्प्लॉय का नेम चाहिए है, हम लोगों को वो ही एम्प्लॉय नेम चाहिए जिसकी एज जो है वो थर्टी टू है, तो ये फ़िल्टर हो गया डाटा। ठीक है, जैसे कि आप लोग अमेज़न पे भी सर्च करते हैं, उन्हें सिर्फ आप लोगों को एक ब्रांड की इंफॉर्मेशन ही चाहिए होती है, जैसे जॉकी की आप लोगों को सब कुछ चाहिए होता है तो आप लोग जॉकी वाले पे चेक बॉक्स कर देते हैं। तो लिस्ट में से अगर आप लोग फिल्टर कर रहे हैं तो वहाँ पर आप लोग क्या इस्तेमाल में ले सकते हैं, Where Cause. तो Where Cause सबसे पहले लिस्ट बना लेते हैं, एम्प्लॉयज़ की लिस्ट बना लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद में हम लोग Where Cause यूज़ करेंगे। और नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हमारा है ऑफ टाइप। ऑफ टाइप भी हम लोग यूज़ करेंगे। तो Where जो ऑपरेटर है एक्चुअली में वो फिल्टर करता है कलेक्शन को based on a criteria expression and मतलब एक क्राइटेरिया होता है, एक एक्सप्रेशन होती है जिसके बेस पर वो फिल्टर कर सकता है डाटा को। तो uh, जैसा कि मैंने कहा कि इसमें भी दो मेथड आप लोग इस्तेमाल में ले सकते हैं, एक तो होता है Query Syntax और एक होता है मेथड सिंटैक्स। आप लोगों को पता ही है, मेथड सिंटैक्स में हम लोग लैम्डा एक्सप्रेशन यूज़ करके कर लेते हैं। और डेलीगेट्स भी हम लोग आप लोगों को बताएंगे, प्रीडिकेट फंक्शंस भी हम लोग आप लोगों को बताएंगे, delegate as a predicate functions कैसे काम करता है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो इस पूरे वीडियो में आप लोग बने रहिए। सबसे पहले लिस्ट बना लेते हैं। और जैसा कि मैंने कहा कि एक Example मैंने आप लोगों को दे दिया है कि अमेज़न पर आप लोग जो हैं सर्च करते हैं या फ्लिपकार्ट पर आप लोग सर्च करते हैं, किसी भी शॉपिंग साइट्स पर आप लोग सर्च करते हैं कि हम लोगों को फ़िल्टर करना है डाटा को, तो फ़िल्टर करने के लिए डाटा को इस्तेमाल में क्या लेते हैं हम लोग, Where Cause का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, ताकि कलेक्शंस में से हम लोगों को वो डाटा मिल सके, Filterred Data आप लोगों को मिल सके। तो उसके लिए आप लोग क्या यूज़ करते हैं, Where Cause. Where Cause कैसे इस्तेमाल में लेना है वो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग एक लिस्ट बना लेते हैं एम्प्लॉयज़ की और उसमें चार एम्प्लॉय हम लोग ऐड कर लेते हैं, one two three four, Tarun, Rahul, Ramesh and Sunil add कर लेते हैं। एज आप लोगों को ट्वेंटी वन, एक इन बिटवीन आप लोगों को ट्वेंटी टू थर्टी फाइव हम लोग ले लेते हैं, twenty, twenty five and thirty and the last one is फोर्टी, ओके। तो ये हो गया हमारे पास एम्प्लॉयज़। तो आप लोगों को पता है कि कंसोल ऐप में लिंक जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट ऐड नहीं होता, या आप लोगों को जो नेम स्पेसेस हैं वो जो रिक्वायर्ड नेम स्पेसेस वो यूज़ नहीं होते। जैसे कि कलेक्शन है जेनेरिक्स का, लिस्ट ऐड नहीं होती तो हम लोग ऐड कर लेते हैं system dot collection dot generic. कैसे ऐड करना है, कंट्रोल डॉट यूज़ कीजिए, जहाँ पर एरर है वहाँ पर कंट्रोल की और डॉट की एरर दबाइए तो आप लोगों को एक इंटेलिजेंस मिलेगा, उसमें आप लोगों को नेम स्पेस आप लोग ऐड कर सकते हैं। अब देखिए फिल्टर रिजल्ट इक्वल्स टू मैंने लिखा, लिंक क्वेरी लिख रहा हूँ। पहले हम लोग क्या यूज़ में लेंगे, क्वेरी सिंटैक्स हम लोग काम में लेंगे। तो फ्रॉम से स्टार्ट होता है क्वेरी सिंटैक्स। एस एक ऑब्जेक्ट है, एक वेरिएबल आप लोग कह सकते हैं इस लिस्ट का, जिसमें हम लोग आ, मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम भी बताया था कि कलेक्शंस में भी हम लोगों को सिंगल ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ पर एस है, ठीक है। तो कलेक्शन क्या हमारे पास एम्प्लॉयज़, और उसमें एक सिंगल एम्प्लॉय जो है वो क्या हो जाएगा S. Where S in employee name dot contain, contain यहाँ पर जो मैंने वर्ड काम में लिया है वो तरुण हो गया, ठीक है। तो जितने भी एम्प्लॉय नेम हो उनमें जो तरुण है वो एक्चुअली में अगर कंटेन करता है कहीं तो उसका एम्प्लॉय का नेम आप लोगों को मिल जाएगा। या आप लोग ऐसा भी लिख दें सिर्फ में टी मिलता हो या सिर्फ उसमें आर मिलता हो, वो ही हम लोगों को चाहिए, तो वहाँ पर भी आप लोग कंटेन जो कीवर्ड है वो यूज़ में ले सकते हैं। लिस्ट में ही हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने Where Cause यहाँ पर इस्तेमाल में लिया है कि मुझे वो नेम चाहिए, मुझे वो एम्प्लॉय चाहिए जिसका नेम में तरुण आता हो, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि मल्टीपल रिजल्ट्स आप लोगों को मिले, तो यहाँ पर एक कलेक्शन रिटर्न होगा, फिल्टर रिजल्ट के पास एक कलेक्शन आएगा। ऐसा हो सकता है कि तरुण जो है नेम में बहुत बार लोगों के आता हो, तो यहाँ पर आप लोगों के list of type return type आएगा। तो हम लोगों ने डायरेक्ट लिख दिया कंसोल डॉट राइट लाइन, तो ये एक प्रकार का एरर जो है वो शो करेगा। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने इसको इटरेट नहीं किया है। जब एक से ज़्यादा रिजल्ट आप लोगों के पास आते हों तो वहाँ पर आप लोगों को फॉर ईच लूप लगाना चाहिए। देखिए एरर है, तो इटरेट करने के लिए आप लोग जो है फॉर ईच लूप लगाएं। अनडिजायर्ड आउटपुट आप लोगों के पास आए तो फॉर ईच करके आप लोग वन बाई वन डाटा को गेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर फिल्टर रिजल्ट के पास क्या आएगा, लिस्ट आएगा, कलेक्शन आएगा। क्यों? क्योंकि ऐसा हो सकता है कि बहुत नेम में बहुत लोगों के तरुण आता हो, ठीक है, इसीलिए अब वन बाई वन हम लोग डाटा को इटरेट कर सकते हैं। देखिए कंसोल डॉट राइट करके यहाँ पर हम लोग कंसोल डॉट राइट लिखते हैं। अब मैंने लिखा है फिल्टर रिजल्ट। फिल्टर रिजल्ट की एक्चुअली में फिल्टर रिजल्ट के पास तो कलेक्शन है, लेकिन आइटम के पास एक सिंगल ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पर filter result dot employee ID काम नहीं करेगा, यहाँ पर काम करेगा item dot employee ID, item dot employee name and item dot age. क्योंकि इस आइटम के अंदर क्या है, इस आइटम के अंदर एक सिंगल एम्प्लॉय है, वन बाई वन एम्प्लॉयज़ को जो है वो एक्सेस करेगा फिल्टर रिजल्ट्स में से, सारे एम्प्लॉयज़ में से नहीं करेगा, सिर्फ फिल्टर रिजल्ट्स में से करेगा।
So item dot employee ID, employee name and age आप लोगों के पास रिटर्न में आ जाएगा। और वो क्या आएगा, एक्चुअली में फर्स्ट एम्प्लॉय ही आप लोगों को रिटर्न में आएगा। यहाँ पे देखिए वन तरुण एंड ट्वेंटी वन आप लोगों के पास आ चुका है। तो ये तो हुआ क्वेरी सिंटेक्स, जहाँ पर हम लोग Where का इस्तेमाल ऐसे करते हैं। हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं जिसकी एज जो है एम्प्लॉय की, तो हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं where S dot age is greater than twenty one, ठीक है, या जो भी हो हम लोग ऐसा कर सकते हैं। अब हम लोग आप लोगों को इसको तो हम लोग बना देते हैं कमेंट, और उसके बाद में हम लोग आप लोगों को बताते हैं कि प्रिडिकेट फंक्शंस कैसे पास किए जाते हैं डेलीगेट्स में से। तो मैंने एक फंक्शन लिखा, function C employee boolean type और is younger. Is younger यानी इन एम्प्लॉयज़ में से कौन सा यंगर है, तो जिसकी एज हम लोगों ने डिफाइन कर दी ट्वेंटी वन से थर्टी के बीच में, और ट्वेंटी वन से थर्टी के बीच में सिर्फ एक एम्प्लॉई आप लोगों के पास है ट्वेंटी फाइव यानी राहुल, ठीक है। या हम लोगों ने ट्वेंटी डिसाइड कर दिया कि ट्वेंटी से एटीन से थर्टी कर दिया, तो ट्वेंटी वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा आप लोगों के पास, ये यंगर्स में आ जाएंगे। तो यहाँ पर जो प्रीडिकेट फंक्शन है वो हम लोगों ने डेलीगेट को एज ए फंक्शन जो है वो बना दिया। देखिए एम्प्लॉय एस पास कर दिया है। तो एम्प्लॉय क्या है यहाँ पर, एक सिंगल एम्प्लॉय यानी कि एस हमारे पास है जो कि ऑब्जेक्ट है एम्प्लॉयज़ में, तो हम लोगों ने यहाँ पर एस पास कर दिया, is younger function बना दिया। तो is younger यहाँ पर एक प्रीडिकेट फंक्शन हो गया, ठीक है। ये देखिए function employee bool is younger को हम लोगों ने क्या बना दिया यहाँ पर एक प्रीडिकेट फंक्शन। इसका रिजल्ट भी आप लोगों के पास वन तरुण तो सही नहीं आया, तो राइट लाइन लगा देते हैं ताकि आप लोगों को क्लियर सही दिखाई दे। ये देखिए, तो यहाँ पर हम लोगों ने देखिए फंक्शन के अंदर एम्प्लॉय पास किया है, बूल पास किया है, और is younger को हम लोगों ने बना दिया एक predicate function as a use of delegate, और उसके अंदर एम्प्लॉय एस पास कर दिया, एक ऑब्जेक्ट पास किया एम्प्लॉय तो, ठीक है। तो ये हो गया क्वेरी सिंटेक्स हम लोगों ने काम में लिया है विद प्रीडिकेट फंक्शंस, और रिजल्ट वही आप लोगों का सेम आना है कि हम लोगों ने रिटर्न किया है एक Where Cause को, ठीक है। अब हम लोग मेथड सिंटेक्स काम में ले लेते हैं। यहाँ पर मेथड सिंटेक्स में आप लोगों को सिर्फ एक सिंगल लाइन ऑफ कोड ही लिखना पड़ेगा, आप लोगों को इतना कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, या ऐसे प्रीडिकेट फंक्शंस की ज़रूरत भी नहीं है आप लोगों को। सिंपल आप लोगों को Where Cause ही यूज़ कर डायरेक्ट ले सकते हैं। तो आप लिखे where filter result equals to employees dot where, और लैम्डा एक्सप्रेशन आप लोग यहाँ पर डाल सकते हैं x tends to x dot employee name dot contains r, ठीक है। आप लोग ये क्वेरी लिख सकते हैं।
अगर मैंने इक्वल्स लिखा तो मुझे पूरा नाम लिखना पड़ेगा तरुण, ठीक है। तो वो एम्प्लॉय नेम जिस जो कि इक्वल होता है वो तरुण के, तो इक्वल्स का मतलब तो होता है एग्जैक्ट मैच करना चाहिए एम्प्लॉय नेम। और अगर मैंने फर्स्ट और डिफ़ॉल्ट लिख दिया तो वो लिस्ट नहीं बनेगा, तो मुझे लिस्ट चाहिए, तो डॉट टू लिस्ट मैंने यहाँ पर लिखा ही। मुझे वो सारे एम्प्लॉय नेम चाहिए जिसके एम्प्लॉय नेम में तरुण आता हो एग्जैक्टली। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कंटेंट्स यूज़ कर लूँगा दोबारा से और उसमें आर लगा दूंगा कि आर आर वाले जो भी एम्प्लॉय नेम है वो रिट्रीव हो जाएं। अब यहाँ पर आर तो तरुण में भी है, लेकिन आर राहुल में भी है और आर रमेश में भी है। तो यहाँ पर देखिए कंटेंट्स में मैंने कैपिटल आर लिखा है तो राहुल और रमेश में आएगा, तरुण यहाँ पर रिट्रीव होकर नहीं आएगा Where Cause के अंदर। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि यहाँ पर स्मॉल are है और मैंने बात की Where Cause के अंदर कैपिटल आर की है, तो ये एग्जैक्ट मैच करके ही उसमें निकालेगा। तो ये देखिए दो डाटा आप लोगों के पास आए, सिर्फ राहुल एंड रमेश। अंडरस्टूड। अब अगर आप लोग सिर्फ सिंगल are भी यूज़ में लेना चाहते हैं तो आप लोग और भी यूज़ में ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं और का सिंबल, और यही चीज़ और और एंड ऑपरेटर्स जो है वो यहाँ पर आप लोग काम में ले सकते हैं, जो कि आप लोगों को पता है कि लॉजिकल ऑपरेटर्स हैं और आप लोग काम में ले सकते हैं इन सभी को। तो X dot employee name dot contains simple R आप लोगों ने लिखा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी आप लोगों को और आप लोग easily employee name dot contains R and employee name dot contains small R में भी आप लोग तीनों एम्प्लॉय जो है वो निकाल सकते हैं। तो ये तो था मेथड सिंटैक्स, आप लोग क्वेरी सिंटैक्स भी काम में ले सकते हैं और सिमिलरली आप लोग जो हैं इसमें भी आप लोग Where Cause का इस्तेमाल कर सकते हैं विद मल्टीपल जो लॉजिकल ऑपरेटर्स हैं उनका आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं एंड एंड और का। तो इसको अनकमेंट कर देता हूँ और इसमें आप लोगों को कैसे काम में लेना है वो देख सकते हैं आप लोग। Where हम लोग यहाँ पर एक वो बना लेते हैं employee name dot contains he. So S dot employee name dot contains capital R, और भी दबा ले और भी यूज़ कर लेते हैं, तो उससे पहले हम लोग ब्रैकेट यूज़ कर लेंगे जस्ट Where के बाद में। तो इसका रिजल्ट भी आप लोगों को सिमिलर वही आना है जो कि आप लोगों को पता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और साथ ही इस वीडियो को आप लोग शेयर कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप पे भी, इंस्टाग्राम पे भी और फेसबुक पे भी। अगर किसी को आप लोगों को हेल्प करनी है और LINQ Tutorials नहीं बाकी सभी टेक्नोलॉजीज़ के tutorial सीखने हैं तो Technology Keeda को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।